Hello and welcome back again friends, मैं मनीष सैनी एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं एक नई रिक्रूटमेंट को लेके, जिसका नोटिफिकेशन वल्लभ भाई पटेल चेस्ट इंस्टीट्यूट के द्वारा जारी किया गया है। यहां पर स्टाफ नर्स के पदों में वैकेंसी निकाली गई है, जिन्हें हम नर्सिंग ऑफिसर के नाम से भी जानते हैं, तो उसी पर डिस्कस करने वाले हैं। उससे पहले फ्रेंड्स आपको बता दें कि यहाँ पर ये जो वैकेंसी निकाली गई है इसका नोटिफिकेशन पहले भी जारी हो चुका है। I hope आपने पहले ही फॉर्म भर दिया होगा इसका, जब 2020 में ये नोटिफिकेशन आया था। लेकिन जिन्होंने उस टाइम नहीं भरा था, जिनकी क्वालिफिकेशन उस टाइम पूरी नहीं हुई थी, उनके लिए एक नया मौका है, अब वो नए सिरे से अप्लाई कर सकते हैं। जिन कैंडिडेट ने पहले यहाँ पर अप्लाई कर दिया है उनको दोबारा आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है। जिन्होंने अभी तक नहीं किया है वो ही केवल यहाँ पर आवेदन करें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि यहाँ पर जो स्टाफ नर्स है उसकी टोटल पोस्ट कितनी है। हालांकि फार्मासिस्ट के भी एक पद पर वैकेंसी है, अगर कोई यहाँ पर अप्लाई करना चाहे तो फार्मेसी कैंडिडेट। नर्सिंग ऑफिसर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, फोर्टीन नंबर जो पॉइंट है नर्सिंग ऑफिसर, फाइव पोस्ट यहाँ पर निकाली गई है। आप अपनी कैटेगरी वाइज इसको चलिए देख लेते हैं। एक जो पोस्ट है यहाँ पर जनरल के लिए रखी गई है, एससी के लिए यहाँ पर दो पोस्ट हैं, एसटी के लिए एक पोस्ट है और ओबीसी कैंडिडेट के लिए भी केवल एक पोस्ट यहाँ पर रखी गई है। पोस्ट वही है फ्रेंड्स, पोस्ट में कोई कमी या फिर बढ़ोतरी नहीं की गई है। अप्लाई कैसे करना है आपको फ्रेंड्स ये भी बताएंगे, एप्लीकेशन फॉर्म आप कैसे फिल करेंगे वो भी आपको बताने वाले हैं, क्या फीस रखी गई है, क्या यहाँ पर सिलेबस रहने वाला है, सारी बातों पर डिस्कस करने वाले हैं। फॉर्म फिल करने के बाद में फ्रेंड्स आपको किस एड्रेस पर भेजना है ये आपको बता दें। जैसा कि आप यहाँ पर देख भी पा रहे हैं, जो एड्रेस है वो आपके सामने है, joint registrar VP chest institute university of Delhi north campus Delhi one one zero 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 seven पर आपको ये डाक वो भेज देनी है। इक्कीस तारीख तक यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं, इक्कीस नवंबर तक। पाँच सौ रुपये की जो आपको ड्राफ्ट है वो बनवा लेना है और वो उसके साथ आपको सेंड करना है। चलिए पूरी ही डिस्कस कर लेते हैं। अब बात कर लेते हैं फ़ीस के बारे में। तो जो यहाँ पर फ़ीस रखी गई है वो आपके लिए पाँच सौ रुपये रखी गई है, जैसा कि आपको यहाँ पर बता रखा है। लेकिन जो candidate S C, S T, P W D और जो फीमेल कैंडिडेट हैं उनके लिए यहाँ पर कोई फ़ीस नहीं है। फ़ीस केवल और केवल जनरल और ओबीसी कैंडिडेट के लिए ही रखी गई है। ये फ़ीस आपको वापस नहीं मिलेगी, ये आपको थोड़ा ध्यान रखना है। अब डिस्कस करेंगे इसके सिलेबस पर। तो जैसे कि फ्रेंड्स आप देख पा रहे हैं ये सिलेबस है, इसके ऊपर डिस्कस करेंगे। क्वालिफिकेशंस के बारे में आपको बताया जाएगा, आप बिल्कुल टेंशन ना लें। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर दो पेपर होने वाले हैं और एक स्किल टेस्ट भी आपका होने वाला है। पेपर जो फर्स्ट होगा वो एमसीक्यू टाइप का होगा, दो घंटे का होने वाला है, डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे, तीन सौ नंबर का ये पेपर होगा। इसके अलावा जो सेकंड पेपर होगा वो डिस्क्रिप्टिव होगा, मतलब आपको लिखना पड़ेगा, तीन घंटे का होगा, दो सौ नंबर का ये पेपर होने वाला है।
इसके अलावा जो स्किल टेस्ट रखा गया है वो हाफ ओवर का होगा, पचास नंबर का होने वाला है, उसमें से पच्चीस नंबर आपको कंपलसरी हैं। लेकिन ये स्किल टेस्ट केवल वही कैंडिडेट दे सकते हैं जो फर्स्ट और सेकंड दोनों पेपर में क्वालिफाई होने वाले हैं। माइनस मार्किंग भी यहाँ पर होने वाली है, आप ये ना सोचें कि माइनस मार्किंग नहीं है। आपका पेपर है वो किस प्रकार आने वाला है, तो जो नर्सिंग फील्ड है वहाँ से पचास क्वेश्चन आएंगे। इसके अलावा जो जनरल अवेयरनेस है, रीजनिंग एबिलिटी है, मैथ मैथ है जिसे अपन कहते हैं। इसके अलावा जो हिंदी और इंग्लिश है उसमें से पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन आके डेढ़ सौ क्वेश्चन आ जाएंगे और डेढ़ सौ नंबर आप तीन सौ नंबर का यहाँ पर पेपर होने वाला है, डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे। अब डिस्कस कर लेते हैं कि जो सेकंड पेपर होने वाला वो डिस्क्रिप्टिव टाइप का होगा, दो सौ नंबर का होने वाला है। सिलेबस क्या रखा गया है, ये सिलेबस आप आराम से देख लें, इसका आप एक प्रिंट भी निकलवा लें जिनको यहाँ से समझ में नहीं आ रहा है। मैथ में आपसे क्या पूछेंगे, हिंदी इंग्लिश में क्या आएगा। और जो सेकंड जो डिस्क्रिप्टिव टाइप का होने वाला है उसके अंदर जो अपनी नर्सिंग है वहाँ से आएंगे सौ क्वेश्चन नंबर के क्वेश्चन तो, और इसके अलावा जो सिचुएशन जो टेस्ट एनालिसिस वो करेंगे और कंप्यूटर का नॉलेज क्या है उससे रिलेटेड पच्चीस नंबर का यहाँ से आपको पूछा जाएगा। इसके अलावा जो माइनस मार्किंग है वो वन फोर्थ यहाँ पर रखी गई है। चार क्वेश्चन अगर आप गलत करेंगे तो एक नंबर आपका काट लिया जाएगा। अब डिस्कस करते हैं इसके क्वालिफिकेशंस के बारे में। तो जैसा कि हम आपको बता रहे थे कि यहाँ पर जो क्वालिफिकेशंस रखी गई है, बीएससी नर्सिंग आपने की हुई हो, इसके अलावा आपने पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग की हुई हो, इसके लिए कोई आपको एक्सपीरियंस की आवश्यकता नहीं है। जिन कैंडिडेट ने बीएससी नर्सिंग ऑनर्स से हैं चाहे रेगुलर हैं, इसके अलावा जिन्होंने पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग कर रखी है इनको किसी भी एक्सपीरियंस की आवश्यकता नहीं है, डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन जो जीएनएम कैंडिडेट हैं उनके लिए एक साल का एक्सपीरियंस यहाँ पर मिनिमम फिफ्टी वेट का रखा गया है। यही क्वालिफिकेशन है फ्रेंड्स, और कुछ नहीं है। अधिक जानकारी के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर फिर भी आपके मन में कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। चलिए अब इसका पेपर है वो भी देख लेते हैं, मतलब इसका जो फॉर्म है वो कैसा है। तो जैसा कि फॉर्म आपके सामने अभी ओपन हो जाएगा, ये देखिए फ्रेंड्स, ये आपको भर लेना है। इसको भरने के बाद आप स्पीड पोस्ट के द्वारा या फिर आप खुद भी जाकर इसको जमा करवा सकते हैं। इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि इसमें समझ में नहीं आई, आपको फ़ोटो करनी है, सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट आपको लगा देने हैं और सारे डॉक्यूमेंट आपको इसके साथ ही लगा के भेज देने हैं फ्रेंड्स। और ये एडमिट कार्ड जैसे कि आप देख पा रहे हैं, इसको भी आपको फिल करके भेजना है। लेकिन जो roll number, date of exam और एड्रेस ऑफ जो सेंटर है इसमें आपको कुछ नहीं भरना, बाकी सारा कुछ आपको भरकर ये भी साथ में अटैच करके भेजना है। तो धन्यवाद फ्रेंड्स, आई होप आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जब आप इसका प्रिंट निकालेंगे तो जो भी डॉक्यूमेंट आपके सेल्फ अटेस्टेड जो कॉपी हैं सारी आपको यहाँ पर भेज देनी है। धन्यवाद फ्रेंड्स।